पहला बड़ा अपडेट क्या है रूस और यूकरेन के बेज़ारी जंग के आपको फटा फट समझा देते हैं पहला बड़ा अपडेट है रूस यूकरेन में आज बातचीत की उमीद है बेला रूस में यह बातचीत हो सकते हैं चौथा बड़ा अलर्ट किया है बेला रूस में रूस को एचमी हतियार तैनात करने की परमिशन मंजूरी दे दी है पांचवा बड़ा अपडेट जो युद्ध से जुड़ा है वो ये है कि रूस में हाई अलर्ट पर न्यूक्लिय फोसेस को कहा गया है ज्याने किसी विवक्त हमला करने के लिए तैयार रहे है जंग पर जोड़ा छटावा बड़ा अपडेट यह है कि I.E.E. का एसपेस रूस के लिए बंद कर दिया गया यूरोपी यूनियन ने रूस के लिए अपने एसपेस बंद कर दिया और EU ने ये पावंदी इंपोस किया है आठवी, नौवी बड़ी खबर बड़ा अपडेट ही है कि युद्ध में आप तक 352 युक्रेणियों की मौत हुई है आखरी और दसवा बड़ा अपडेट ही है कि युक्रेण में 249 भारतियों को लेकर पांचीवी एरिंडा की फ्लाइट दिली पहुँच चुकी है ये सबी लोग बुकारेश से इंडिया पहुचे है मेरे साथ एक्स डिप्लोमेट, मेरे गेस्ट अशुक सजनार जी बनेवाश सर रेस्क्यू आपरेशन चल रहा है लेकिन युएन जी की बात करें तो ये नैटो से तो रूस डरता नहीं, अमेरिका से डरता नहीं ये ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं देखिए ये दबाव बनाने का एक तरीका है जो की और भी जैसे इंटरनाशनल फोरा है जैसे यूएन सेक्यूर्टी काउंसल में भी केवल पंदरा में से केवल रूस ही एक ऐसा देश था जिसने अपना वीटो इस्तेमाल किया और उस जो वो रिजल्यूशन था उसके विरुद उसने वोट किया तीन जो देश थे जैसे आपने भी बताया है भारत चीन और यूएई इनोंने अबस्टेंड किया कोई तरफ नहीं ली कोई साइड नहीं ली और जो और पंदरा जो मेंबर होते हैं सदस्यों होते हैं यूएन सेक्यर्टी काउंसिल के उसमें एक प्रिपॉंडरेंट नंबर ग्यारा देशों ने ये कहा इसको कंडेंड किया और बहुत ही जो एक तो उसको अलग तलग करना और उसके उपर आर्थिक दबाव डालना जिससे की वो सोचने को विवश हो जाए जो वो काम कर रहा है वो ठीक है उसको उसको चेंज करना चाहिए बदलाव करना चाहिए और यहाँ पर भी क्योंकि वहाँ पर यूएन सेक्योरिटी काउंसिल में तो उसने अपना वीटो इस्तेमाल कर लिया रूस ने परन्तु यूएन जनरल असम्बली में कोई वीटो नहीं होता है तो इसलिए वहाँ पर अगर एक बहुत ज्यादा तादाद में बहुत ज्यादा नंबर्स अगर रूस के विरुद वोट करते हैं तो उसका मतलब है पूरी दुनिया रूस के विरुद खड़ी है तो हला कि कुछ है आठ दस देश जैसे हमने देखा था वेरिजवेला है क्यूबा है कुछ और देश है जो की रूस के साथ वोट करेंगे परन्तु मैं यह उम्मीद करता हूँ जो बहुत सारे देश एपस्टेंड करेंगे भारत भी मेरे विचार से उसमें आज शाम को जो यह होने वाली है बहस होने वाली है भारत में उसमें एक्स्टेंड करेगा परन्तु फिर भी मुझे ऐसे लगता है मुझे ऐसे उमीद है जो करीब एक सो से ज्यादा देश वो रूस की निंदा करेंगे रूस के जो कदम उठाए हैं उसके विरुद वोट करेंगे और वहाँ पर 50% वोट की आवशकता होती है तो अगर 193 में वहाँ पर सदस्य हैं यूनाइटिड नेशन्स के तो करीब नबे से उपर पिचानने से उपर देश की पॉजिटिव वोट चाहिए उस रिजिलूशन को कैरी करने के लिए और मैं समझता हूँ जो इतने वोट तो जरूर मिल जाएंगे और ये रिजिलूशन जो खै अब शाम को देखना पड़ेगा भारती समय के अनुसार साड़े आठ बजे वहाँ पर इसके उपर डिसकॉशन शुरू होगा देर रात हमारे यहां के समय के अनुसार वोटिंग होगी पर मैं ये तो समझता हूँ मैं ये उमीद भी करता हूँ ये रूस के विरुद जो वोटिंग है जो रिजिलूशन है उसको पारित कर दिया जाएगा सब मेरा सवाल भी आपसे यही था कि जनरल एसेंबली की बात कर लें सीक्योडी काउंसिल की बात कर लें और भी तमाम जो संगठेन हैं जो दुनिया भर के मुल्क जिसकी बात सुनते हैं समझते हैं लेकिन जिस तरह से रूस बेकदरी करता दिखाई दे रहा है मैं आपसे एक समाने भाशा में समस्ता चाहता हूँ एक भारती है नाकरी क्या समझे की जनरल एसेंबली के दबाव को सेक्योटी काउंसिल के दबाव को अगर रिश्या नहीं मानता है तो उसके बात क्या मैं इस पारत हो गया तो आप फौज भेज दीजेगा और रूस का विरुद करिया और सामना करिये तो वो तो कर नहीं सकता तो ये तो moral pressure उसके उपर apply किया जा सकता है जो UN charter के जो provisions हैं जो आप किसी भी देश की संप्रभुता को आप वो नहीं करेंगे आप तोड़ेंगे नहीं जि अब बहुत ताकतवर समझता है जैसे रूस है तो United Nations में यही विकल्प हैं और विकल्प नहीं हैं जो और विकल्प हैं वो और देशों के पास है और उन देशों ने अपने sanctions लगाए हैं और मेरे विचार से अब जो हैं और जैसे आप बता रहे हैं बहुत अची तरीकी से ब प्रश्वति पूतिन को इंडिविजूली पर्सनली और सर्गे लावरो जो वहां के विदेश मंत्री हैं उनके पर्सनली उनके उपर सैंक्शन्स लगाए गए हैं जो मतलब उनके जो भी अगर कोई इन्वेस्टमेंट्स हैं एसेट्स हैं वेस्ट में उनको फ्रीज कर दिया जाएगा उनको वो इस्तिमाल नहीं कर पाएंगे जो वहां के बड़े-बड़े बैंक हैं उनके उपर प्रतिबंद बड़े लगा दिये गए हैं जिससे कि वहां का जो व्यापार है और आर्थिक व्यवस्था है हमने देखा है जो अब कल जब ऐसे प्रतिबंद लगे हैं तो रूबल की जो वैल्यू है डॉलर के विरूद वो करीद की 40 प्रतिशक नीचे हो गई है तो इसलिए इसके उपर ये आर्थिक दबाव डाल रहे हैं बहुत सारे देश और सर ये देखने मानी बात भी होगी कि आर्थिक दबाव काम करता है यह नहीं क्योंकि रूस में इ तैयार करी रखा है